तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सबको बाताने वाला हूँ सारुखान का फठान फिलिम का हम टिकट ओनलाइन कैसे बुक कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग यही सिखेंगे तो अगर आप सारुखान का फैन है और उनका फिलिम देखना चाहते हैं और online ticket book करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पर बन रहे हैं तो देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने mobile को सबसे पहले open कर लेने ठीक है तो आपको इधर side में screen recording देख रहोगा आप इधर देख सकते हैं ठीक है तो आपको सबसे पहले क्या करना है पठान film का online ticket book करने के लिए आपको सबसे पहले आपके mobile में पेटियम तो जरूर होगा तो आपको क्या करना अपने पेटियम को open करना है open करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा ठीक है ध्यान से देखिएगा तभी आप पठान film का आप ticket online book कर तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आप सब देख सकते हैं तो अब आपको क्या करना है अगर जो भी नाया मोबी अभी आने वाला है ठीक है तो जो भी नाया मोबी है उस नाया मोबी का आप ticket online book करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है आपको इहां upcoming आपको क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आप सब देख सकते हैं तो आपको क्या करेंगे आपको यहां देख सकते हैं पठान भी दिख रहा है जो 25 जन्वरी को रिलीज डेट आपको दिखा रहा है 25 जन्वरी को यह पठान मोबी रिली टीकट ऑनलाइन बुक करने का ट्राइ कर रहा था सिख रहा था तभी तो मैं आप सब को सिखा रहा हूं ठीक है अब आपको क्या करने आपको 26 तारीकों मतलब आपको टीकट बुक करना है ठीक है इतने कितने बज़े से show है आपको पूरा दीख जाएगा आप सब देख सकते हैं और हाँ इस movie का language क्या है ये भी जाना ना चाते हैं तो आपको क्या करना है आपको यहाँ क्लिक करना है फिल्टर अपलाई पर आपको क्लिक कर देना है यहां जैसे क्लिक करेंगे तो आपको क्ल तो आप कितने बजे जाकर देखना चाहते हैं ठीक है आप कितने बजे का सो देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं आपको यहां दिख जाएगा आप सब देख सकते हैं तो आपको जिस टाइम पर सो देखना है उस टाइम पर आपको क्या करना है किलिक कर देना ठीक है तो चलि तो आप जहां भी मतलब सीट लेना चाहते हैं आप एक लेना चाहते हैं या दो लेना चाहते हैं आप अराम से बूक कर सकते हैं लेकिन अगर आप एक लेना चाहते हैं तो आप एक कहीं सेलेक्ट कर लिजिए ठीक तो चलिए यह सेलेक्ट करते हैं उसके बाद हम यहां किलिक कर तो यहां मैंने जैसे क्लिक किया तो फिर से यह प्रोसीट बोल रहे तो चलिए प्रोसीट पर क्लिक कर देते हैं यहां मैंने जैसे क्लिक किया तो अब आप सब देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आप सब देख सकते हैं और आपको यहां द प्रोसीड टू पे पे आपको किलिक करते हैं यहां आप जैसे किलिक करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है आपको यहां यहां पे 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 किलिक करते हैं और पे पे आप जैसे किलिक करेंगे तो आपका एम वीडियो को लाइक कर लिजे और चैनल पर नहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आएसा ही helpful वीडियो आपको देखेने को मिलता रहेगा इस online technical help YouTube channel पर